जिन लोगों पर हो शनि की साढ़े साती या हो ढैया या फिर शनि का हो कोई अनिष्टकारी प्रभाव या जिनका कार्यों में विलंब आता हो या विवाह में देरी हो रही हो तो उसके लिए मैं आपके लिए कुछ उपाय लेकर आई हूँ। अगर आप शनिवार के दिन शनिदेव को प्रसन्न करेंगे उन उपायों से तो आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। उससे पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको शनिदेव शनिवार के दिन सतनजा लेकर आपको या तो आप शनि मंदिर में चढ़ा सकते हैं शनिवार के दिन, या फिर किसी पेड़ में जहाँ पर चींटियाँ आती हों वहाँ भी डाल सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा उपाय है जिससे कि आपके घर में धन धान्य की वृद्धि होगी, आपके जो कार्यों में विलंब हो रहा है, देर हो रही है या विवाह में या किसी भी और कार्य में, तो वो दूर हो जाएगी। ये बहुत ही एक अच्छा उपाय है, इसे आप करिए तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप इसे लगातार पाँच सात ग्यारह शनिवार करिए तो शनिदेव इससे प्रसन्न होंगे। और इसके साथ ही आप एक उपाय ये भी कर सकते हैं कि आप शनिवार के दिन पीपल के पेड़ में सरसों के तेल का दिया जलाएं और साथ ही ओम शं शनिश्चराय नमः या ओम प्राम प्रीम प्रोम स शनि नमः मंत्र का जाप करें। ये वैसे तो आप 108 बार करें तो बहुत अच्छा रहेगा। आप पाँच सात ग्यारह या इक्कीस बार भी कर सकते हैं। और एक उपाय आप और भी कर सकते हैं जिससे कि आप पर से ये सब शनि, इस शनिवार के दिन आप हनुमान जी का हनुमान चालीसा कर सकते हैं, हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं, उपासना कर सकते हैं, जिससे भी शनिदेव शांत होते हैं और प्रसन्न रहते हैं। तो इससे भी आपके कार्य बनने शुरू हो जाते हैं और जो भी साढ़े सती या शनि के ढैया के कष्ट दुख है दूर हो जाते हैं उससे, हनुमान जी की उपासना करने से। और आप शनि चालीसा, शनि स्तोत्र का पाठ भी कर सकते हैं शनिवार के दिन। इससे भी जो आपके शनि देव प्रसन्न होंगे और सभी जो हमारी जन्म कुंडली में अगर कोई शनि ग्रह का दोष है वो भी दूर हो जाएगा। और जिन पर साढ़े साती है या शनि की ढैया है वो भी आपके जो कष्ट दुख दूर हैं वो भी पीड़ाएं दूर होंगी और आपकी बीमारियां जो है ठीक होनी शुरू हो जाएंगी अगर कोई बीमारी हो आपको तो। तो उसके लिए भी आपको मैंने जो एक उपाय बताया है वो करिए। आप एक नारियल शनिवार के दिन शनि मंदिर में जाकर रख सकते हैं या फिर आप हनुमान जी के मंदिर में भी रख सकते हैं। तो इससे भी आपके कष्ट दुख दूर होंगे और कार्य में होने वाले विलंब दुख दूर होंगे। आपके पास पैसे की कमी नहीं रहेगी, विवाह शीघ्र हो जाएगा। जो भी शनि या मंगल से या कोई भी इस तरह का आपका रुकावटें आ रही हैं ग्रहों से संबंधित वो भी दूर हो जाएंगी। तो ये प्लीज़ आप ये उपाय ज़रूर करिए, इससे आपको बहुत लाभ लाभ होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर कीजिए। Thank you.